कि सबसे पहले जहेंद आप सबको हाली में हमारा आप सोलकी का ओप्रेशन लाउंच बाता उन्हेंस तारीक से उसके बारे में बहुत संक्षियव में आपको में ब्रीफिंग करूँगा पुछे कुछ दिनों से हमको यह लगादा खबर मिल रही थी कि दो टेर्रेस कालकोट के इलाके में यहां पर अपनी कतिविद्या बढ़ा के उन्होंने काम बढ़ा रखा है और उन्नेस तारीक के रात को हमको यह कंफर्म्ड खबर मिली कि पाकिस्तान का हाइग रैंग एलिट पर शामिल हुआ है इस खबर के आधार पे तुरंत सारे सेक्रिटी फोर्स जहां पर शामिल राइफल्स जमुकर श्वीर पुलिस और बाकी इंटी इजन्सी इन्होंने तुरंत ऑपरेशन को कार्गर रूप में शामिल किया प्लाइनिंग की और साथी साथ तुरंत अपनी एक्टिविटी शूरू कर दिया अन्होंने 22 तारीक को करीबन साथ आठ वजे आठ वज के तीस मिनिट पर दुबारा जनल एडिया काभू कोट जहां पर पहले खबर आई थी इन दो टेर्रेस का दुबारा सूचना मिला कि इनकी आपर गतिविधिया चल रही है इस खबर के पर अधार पर सर्च ऑपरेशन लांच किये गए क्योंकि इस इलाके में जंगली इलाका है जंगल के लाका है और साथ में कुछ सिविल लोगों के ढोग भी है बड़े तफसील से हावे प्लैनिंग की गए थी ऑपरेशन दिस इलाके में हमारे पार्टी स्वाइश कर रही थ सबसे पहले वह कवर से बहार निकल के उन्होंने जो बच्चों को और लेडीज को वहां से से शेफ्टी के लिए निकाला और तुरंथी जवाबी फाइर की कारवाई की कैप्टन प्रांजल और उनके टीम मेंबर्स लगातार टेर्रेस को इंगेज करते रहे और फायर बरकरार बना के रखे ताकि वो टेर्रेस वहां से निकल ना पाए साथ ही साथ बाकी जो कॉलम्स थे जिस ऑपरेशन लिए त्यारी हालत में थे तुरंथ ही वो लॉंच हो गये थे और इस लाकी के लिए उन्होंने बिल्ड अप करना शुरू कर दिया था क्यापिन प्रांजल की टीम कब तक्रीवन आदे घंडे तक उनको लगातार टर्रेस को घमासान में जवावी हमला बारबार करते रहें इसी समय के दौरान एक बुलेट की वज़े से जो उनको लोगी अपने उनके सर पे लगी इसके वज़े से उनको शाहदत मिली और उन्ह कॉल कॉंटाक्ट को ब्रेक नहीं होने दिया उस इलाके की अंडर ग्रोथ बोल्डर्स बहुत ही मुश्किल टरेन इस सबका एडवांटेज लेके टेर्रेस जंगल के अंदर चले गए और लगातार फायर को उन्होंने परकारा रखा हमारे ट्रॉप्स जिसमें की सामिल है न सब्सक्राइब करके हमारे स्पेशल फोसेज और हमारे बाहदुर जवान इन टेर्रेस के नजदीक आए इस प्रक्रिया के दोरान हमारे तीन सोल्जर्स शुरू में घायल हो गये थे उसके बाद बाद में कंफर्म हो गया कि वह अपने चोड के विज़े से उनका साक्रिपा हो गया था पर यह फाइरफाइटिंग कंटिन्यू होता रहा और यह एकीम किया गया कि यह वहां से निकलना पाए जब तक यह ऑप्रेशन आगे बढ़ता रहा करीबन शाम का 1730 वज़े का समय हो गया था और अंदेशा था कि बहुत श्रीगर ही अंधेरा होने वाला है और इसके वेज़े से साथ ही साथ एडिशनल टूप्स की बिल्डप और प्लैनिंग करी गई थी ताकि फिर वहां से कोई निकलना पाए इसमें हमारे अन्य आरार यूनेट 54 आरा 2SF 63 आरा 9SF सभी टूप्स इंक्लूडिंग जेकेपी नोंने को इस्टाइबलिश किया और यकी सब्सक्राइबल कैमरास और मॉडन एक्टूप्मेंट जो कि ऑप्रेशन के इस्तमाल किये जा रहे थे उसके साहता से इस इस इलाखे पर अच्छी तरह से निगराई बनी रखी गई और यह एकीम क्या कि टर्रेस्ट वहां से निकल ना पाए सब्सक्राइब दुबारा सब्सक्राइब को आगे बढ़ाया गया और इसमें करीबन साथ बसके चालिस मिनिट पर एक टेर्रेस्ट जो की स्कॉर्डन के अंदर ही था पर निकलने के कोशिश कर रहा था उसको हमारे कारेटर पर सचन ने उसको इसको इडिटिफे कर लिया उसने तुरंधी इसको पर फायर डाला शचन के फायर के उपर टेरेस ने जवाब पर जवाब भी फायर किया और उस फायर के दौरान सचन घायल हो गे पर तुरंधी 2SF और 9SF की बागी टीम्स ने तुरंधी बिल्ड़ अप कर लिया था और यह फायर को लगाता बनाया रखा गया और करीवन करीबन तीन सो तेरह सो तीस बेज़े तक दूसरे टेरेस्ट कर दिया गया कि इस ऑपरेशन में पांच सूरवीर क्यापिन प्रांजल क्यापिन शुबंग होलदार माजट प्लास नाइक संजे बेश्ट जो कि हाली में बुद्दल की इलाके में भी टेरेस्ट के साथ ऑपरेशन में नहीं शामिल हुए थे और पारट वसंते लिए आपना सर्वोच बलिदान दिया कि यह वेरी प्रॉड अब देन देश के सर्वोच इजब के लिए और टेरेस्ट के लिए जो सहाधत प्राप किये हम सबको इंसे प्रेड़ना मिलती है और यह यकीन दिलाते हैं आपको कि यह कारवाही आगे भी वरकराद हैगी यह दोनों ही टेरेस्ट फॉर्ण टेरेस्ट है और यह यकीन में आया है कि दोने पाकिस्तान और अफगानिस्तान की लाके में इन्होंने ट्रेनिंग हासिल किये और कारी एक आईडी एक्सपर्ट भी है और बहुत ट्रेंट स्नाइपर भी है